Hello and once again welcome to my channel ये ज़िंदगी। स्टूडेंट 18 जुलाई को जो यानी कि आज के दिन जो मॉर्निंग सेशन में आइल्ट्स का एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ है उसका रिव्यू आप लोगों के लिए प्रेजेंट करने जा रही हूँ। सबसे पहले बात करते हैं टास्क टू की। टास्क टू के स्टेटमेंट कुछ इस तरह से हैं। Many people think modern communication technology is having negative effect on social relationship. Do you agree or disagree? इसका मतलब है कि आज आ, आ, बहुत से लोगों का मानना है कि जो कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी है, जैसे सोशल मीडिया है, इंटरनेट है, इन सब टेक्नोलॉजी का जो रियल लाइफ में रिलेशन है, हमारे फैमिली रिलेशन है, एक्चुअल जो रिलेशन है, उस पर नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है। मीन्स ज़्यादातर जो टीनेजर्स हैं, जो यंगस्टर हैं, वो ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हैं सोशल मीडिया पे, अपनी फैमिली के साथ आउटडोर एक्टिविटीज़ या अपने फ्रेंड्स के साथ आउटडोर एक्टिविटीज़ में वो आजकल कम इन्वॉल्व होते हैं। इसका नेगेटिव इम्पैक्ट है उनके रिलेशनशिप पे। यस टॉप स्टूडेंट, ये टॉपिक एग्री रहेगा और एक सैंपल आपके साथ डिस्कस करने जा रही हूँ और साथ ही ग्राफ हम डिस्कस करेंगे। स्टूडेंट, ये एक सैंपल आंसर मैं आप लोगों के लिए प्रेजेंट करने जा रही हूँ। इसमें हम कोई भी एक फॉर्मेट फॉलो नहीं करें, जस्ट टू डिस्कस कि क्या आइडिया आ सकते हैं। तो जैसा कि पहले हमने डिस्कस किया है कि टॉपिक है कि आज की डेट में हम लोग कम्युनिकेशन की टेक्नोलॉजी पे बिज़ी रहते हैं, जैसे इंटरनेट पे बिज़ी रहते हैं, फेसबुक पे, ट्विटर पे, इंस्टाग्राम पे स्पेसिफिकली टीनेजर काफ़ी टाइम स्पेंड करते हैं और इससे हमारे रिलेशनशिप पे जो रियल लाइफ में रिलेशन है उससे नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है। ये स्टूडेंट ये एग्री जाएगा मेरे हिसाब से टॉपिक कि इसका रियल रिलेशनशिप पे नेगेटिव असर होता है। यस, इंट्रोडक्शन में आएगा in this age we are living in a world where digital technology is heated topic and often discuss की डिजिटल टॉपिक है, जो सोशल मीडिया है वो बहुत ही एक डिबेटेबल इशू है, तो इसका नेगेटिव इम्पैक्ट है। फर्स्ट बॉडी पैराग्राफ में हम बताएंगे कि जो टीनेजर है वो बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हैं, फेसबुक का एग्जांपल दे सकते हो, बाकी सोशल मीडिया का एग्जांपल दे सकते हो। तो इनकी जो रूटीन एक्टिविटीज़ हैं, जो फैमिली के साथ टाइम वो कम स्पेंड करते हैं, सोशल वो कम होते हैं। फिर इससे क्या आ जाएगा कि इससे स्टूडेंट्स में, बच्चों में, टीनेजर में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम अराइज हो गई हैं।
वो रियल लाइफ में फ्रेंड्स बनाना पसंद नहीं करते, वो सोशल मीडिया पे ज़्यादा डिपेंड रहते हैं। तो ओवरऑल हम इसके नेगेटिव इम्पैक्ट देंगे कि लेकिन नेगेटिव इम्पैक्ट इसके ज़्यादा देंगे। अगर आप चाहते हो तो एक एक पॉजिटिव इम्पैक्ट भी दे सकते हो कि इससे सोशल सर्कल बढ़ता है, इससे एक्सपोज़र मिलता है। इंटरनेशनली हम किसी से भी बात कर सकते हैं, इजी हो गया है कम्युनिकेशन। मीन्स एक आधा पॉइंट अगर आप देना चाहते हो तो दे सकते हो। मीन्स इसके नेगेटिव इम्पैक्ट। एंड स्टूडेंट अगर ग्राफ की बात करें, ग्राफ में combination of pie and table था। प्रेडिक्शन में मैंने जैसे बताया था एग्री डिसएग्री वाला टॉपिक आएगा और लाइफस्टाइल से रिलेटेड आएगा।